सब्सक्राइब करो LiFiTeaching को और बेल आइकन को प्रेस करो कंप्यूटर की हर जानकारी सबसे पहले पाने के लिए। आज की इस वीडियो में हम पढ़ने वाले हैं इंटरनेट से संबंधित बहुत ही महत्वपूर्ण प्रश्न का पार्ट सेकंड। दोस्तों अगर आपने part 1 नहीं देखा तो उसका लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। और दोस्तों वीडियो को लाइक करके जाइएगा और मुझे बता के जाया करो कि आपके कितने क्वेश्चन इसमें से आपको आते हैं या फिर आपने इस वीडियो में से कितने न्यू क्वेश्चन सीखे हैं। Hey guys, welcome back to computer world with LiFiTeaching. दोस्तों आप एक पेन और एक नोटबुक लेकर बैठे और अपने आंसर को नोट कर लें। तो आओ करते हैं फिर शुरू। क्वेश्चन नंबर 1, सूचना तकनीकी इंफॉर्मेशन टेक्नोलॉजी का सबसे महत्वपूर्ण घटक है? आंसर कंप्यूटर। जी हाँ दोस्तों, कंप्यूटर होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर 2, टेलीफोन किस संचार पद्धति पर वर्क करता है? Answer full duplex. Next question number 3, Bharat में इंटरनेट का विकास कब हुआ था? आंसर 15 अगस्त उन्नीस सौ पिचानवे। क्वेश्चन नंबर 4, निम्न में से सम्मिलित कीजिए। दोस्तों यह क्वेश्चन आपको एग्जाम में मिल सकता है, पर ये थोड़ा डिफिकल्ट सा क्वेश्चन है, मैं आपको इसके बारे में आपको समझा देता हूं। सबसे पहले तो हम इसका आंसर चेक करते हैं। दोस्तों इसका आंसर है ये। चलिए मैं आपको बताता हूं कि यह आंसर इसका कैसे है। जैसे कि दोस्तों आप पढ़ो प्रोटोकॉल, यानी कि रोमन संख्या पे लिखा हुआ है प्रोटोकॉल, तो रोमन संख्या यहाँ पे दी हुई है, यानी कि फर्स्ट का जो आंसर है वो इसका कौन सा है, दूसरा। यानी कि प्रोटोकॉल क्या होते हैं, नेटवर्क पेरिफेरल के बीच डाटा ट्रांसमिशन के नियम। दोस्तों समझ में आ गया होगा आपके। जैसे कि 4 नंबर रोमन संख्या में 4 लिखा हुआ है तो इसका आंसर इसके सामने आंसर वाला 3 है, तो इसका ये होगा, यानी कि 4 का 3। देखो 4 का 3, यानी कि इसमें कौन सा है, दोनों दिशाओं में ट्रांसमिशन संभव। चलते नेक्स्ट क्वेश्चन पे। किस उपकरण द्वारा टेलीविजन एंड कंप्यूटर को जोड़ा जाता है? आंसर मोडेम के द्वारा। नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर 6, वेबसाइट क्या होती है? बताइए दोस्तों वेबसाइट क्या होती है। हो सकता है आप डेली यूज करते हो वेबसाइट का, डेली चलाते हो, पर दोस्तों बताइए फिर यहाँ पे वेबसाइट किसे कहते हैं? आंसर वेब पेज का कलेक्शन, यानी कि बहुत सारे वेब पेज मिलकर एक वेबसाइट का निर्माण करते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर 7, मैसेज को एक स्थान से दूसरे स्थान पर भेजने के लिए किसकी आवश्यकता होती है? आंसर उपयुक्त सभी, हार्डवेयर, सॉफ्टवेयर और ईमेल। दोस्तों ईमेल तो बहुत जरूरी होता है मैसेज के लिए या मेल के लिए। नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर 8, जिसके द्वारा मैसेज के साथ फाइल को भी भेज सकते हैं वो कौन सी ऑप्शन होती है? वो होती है attach option. Next question number 9, F T का पूरा नाम। दोस्तों पीछे मैंने आपको बताया था शायद पीछे वाली वीडियो में एफ टी पी का पूरा नाम, तो आपको पता होगा। चलिए बताइए, file transfer protocol. Next question number 10, विभिन्न विषयों पर अपने विचार रखने की प्रोसेस है।
Answer sent. Next question number 11, IRC से क्या अभिप्राय है? Answer internet relay chat. Next question number 12, chatting किस तरह का कम्युनिकेशन है? Answer online. जी हाँ दोस्तों, चैटिंग होती है वो ऑनलाइन ही होती है और कम्युनिकेशन यानी कि चैटिंग से बातचीत जो करनी होती है वो अपने ऑनलाइन ही कर पाते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर 13, इंटरनेट पर विभिन्न वेबसाइट देखते हुए इंफॉर्मेशन स्टोर करने की प्रोसेस है? Answer surfing. Next question number 14, इसमें से सबसे ज्यादा यूज किए जाने वाला वेब ब्राउजर कौन सा है? Answer internet protocol. Answer Internet Explorer. जी हाँ दोस्तों, बट अगर यहाँ पे गूगल क्रोम लिखा होता तो आप गूगल क्रोम को भी कर सकते थे, वो भी आजकल काफी पॉपुलर वेब ब्राउजर हो गया है। नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर 15, इंटरनेट पर उपयोगकर्ता के प्रमाणीकरण का सबसे प्रचलित तरीका है? Answer password. जी हाँ दोस्तों, पासवर्ड ही सबसे सेफ ऑप्शन होती है। नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर 16, HTML में एम से क्या तात्पर्य है? आंसर मार्कअप, यानी कि हाइपर टेक्स्ट मार्कअप लैंग्वेज, और ये आपने पहले पढ़ चुके हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर 17, ई कॉमर्स के लिए आवश्यक है? Answer all of the above, यानी कि इलेक्ट्रॉनिक कॉमर्स करने के लिए आप कंप्यूटर हार्डवेयर, सॉफ्टवेयर और इंटरनेट की भी आपको आवश्यकता होती है। नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर 18, ईमेल मैसेज में सीसी क्या अर्थ होता है? आंसर कार्बन कॉपी, यानी कि सीसी की फुल फॉर्म क्या है? कार्बन कॉपी। और बीसीसी की तो हमने पीछे बात कर चुके हैं पीछे वाली वीडियो के अंदर। Next question number 19, Internet Explorer, Google Chrome, Mozilla Firefox इत्यादि क्या कहलाते हैं? आंसर आप बताइए दोस्तों क्या कहलाते हैं और आप डेली यूज भी करते हैं इसका। Answer browser. जी हाँ दोस्तों, ये ब्राउजर्स होते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर 20, निम्न में से इंटरनेट को एक्सेस करने की स्पीड किसमें मापी जाती है? आंसर केबीपीएस, यानी कि किलोबाइट प्रति सेकंड के अंदर। नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर 21, इंटरनेट से कंप्यूटर पर किसी फाइल को सेव करने को रिक्त स्थान कहते हैं। यानी कि दोस्तों आप कोई इमेज, यानी कि दोस्तों आप गूगल से कोई इमेज डाउनलोड कर रहे हो तो उसे क्या कहेंगे? आंसर डाउनलोडिंग करना। और दोस्तों अगर आप एफबी पे पिक्चर अपलोड कर रहे हो उसे क्या कहते हैं? उसे अपलोडिंग करना बोलेंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर 22, निम्न में से किसकी सहायता से विश्व में भिन्न भिन्न स्थानों पर कार्यरत कंप्यूटर यूजर एक दूसरे के साथ बातचीत एवं ग्राफिक्स व टेक्स्ट को पहुंचाते हैं?
आंसर इंटरनेट के माध्यम से। जी हाँ दोस्तों, नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर 23, रिक्ति स्थान सुविधा द्वारा इंटरनेट से एक कंप्यूटर पर काम करते हुए विश्व के किसी एक भाग में स्थित कंप्यूटर को एक्सेस किया जाता है। आंसर टेलनेट के द्वारा। नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर 24, ईमेल एड्रेस में डॉट इन से क्या आशय है? Answer India. जी हाँ दोस्तों, डॉट इन यानी कि India. Next question number 25, निम्नलिखित में से किसकी सहायता से दुनिया के किसी भी दूरस्थ स्थान के कंप्यूटर में वेब पेज को अपने कंप्यूटर पर देखा जा सकता है? आंसर ट्रिपल डब्ल्यू यानी कि वर्ल्ड वाइड वेब के द्वारा। नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर 26, ईमेल अटैचमेंट क्या है? ये तो आपको पता होगा। आंसर दूसरे प्रोग्राम से ईमेल संदेश के साथ भेजा गया एक अलग दस्तावेज यानी कि कोई डॉक्यूमेंट या पिक्चर वगैरह भी हो सकती है। नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर 27, जंक ईमेल को रिक्ति स्थान भी कहते हैं। ये क्वेश्चन बहुत ही इंपॉर्टेंट है दोस्तों। आंसर स्पैम। दोस्तों इसे अनचाही मेल भी कह सकते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर 28, दोस्तों यहाँ पे यूआरएल दिया हुआ है, इसके अंदर एचटीटीपी वाला हिस्सा पूछा गया कि उसे क्या कहते हैं। दोस्तों अगर आपने यूआरएल को अच्छे तरीके से समझा है तो आप यहाँ पे बता सकते हो। आंसर प्रोटोकॉल। जी हाँ दोस्तों, उसकी फुल फॉर्म देखकर आप पता लगा सकते हो, यानी कि उसकी फुल फॉर्म होती है हाइपर टेक्स्ट ट्रांसफर प्रोटोकॉल, तो ये प्रोटोकॉल होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर 29, ईमेल भेजते समय रिक्ति स्थान की लाइन संदेश की विषय वस्तु के बारे में बता देती है। आंसर सब्जेक्ट लाइन जो होती है, जो टू वाली लाइन के नीचे होती है। नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर 30, सामान्यतः लेन की डाटा संचरण दर होती है। आंसर 1 से 100 Mbps। Next question number 31, सबसे पहला ग्राफिकल वेब ब्राउजर बनाया गया था, बताइए दोस्तों। आंसर मार्क एंड्रीसन के द्वारा। नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर 32, निम्न में से विषम को चुनिए। बताइए दोस्तों इसमें से सबसे अलग आपको कौन सा नजर आ रहा है? आंसर याहू। दोस्तों याहू है वो एक सर्च इंजन है और बाकी है जो संचार कंपनियों के नेम है। नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर 33, HTML का अर्थ है? Answer asynchronous transfer mode. Next question number 34, Outlook Express है। Answer email client. Next और लास्ट क्वेश्चन, फोन लाइन और मोडेम का उपयोग करते हुए बनाए गए इंटरनेट के कनेक्शन को रिक्ति स्थान कनेक्शन कहते हैं।
Answer dial up connection. दोस्तों अब की बार आपको लाइक बटन को दबा के ही जाना है, अगर नहीं गए ना तो देख लेना। तो गाइज आपको ये वीडियो कैसा लगा मुझे कमेंट करके जरूर बताना कि आपके इसमें से कितने क्वेश्चन सही हुए हैं। आपका एक महत्वपूर्ण लाइक मेरी आत्मा को तृप्त करेगा और यह वीडियो अपने उस फ्रेंड को जरूर शेयर करना जिसे आप फ्यूचर के अंदर कंप्यूटर में निपुण देखना चाहते हो। और अगर आपको भी लगता है कि आपके अंदर भी कंप्यूटर सीखने वाली आत्मा का निवास है तो प्लीज गाइज LiFiTeaching को सब्सक्राइब करके और उस बेल वाले आइकन को जरूर दबा के जाना। एक बात और, बहुत अच्छा लगता है जब मैं आपके कमेंट पढ़ता हूँ, तो प्लीज कुछ लिख जाया करो ना कमेंट के अंदर। और मुझे Instagram पे फॉलो करना मत भूलना, लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। तो मिलूंगा नेक्स्ट वीडियो के अंदर, तब तक के लिए वेट करना।